uttar pradesh में कोरोना की दूसरी लहर के वक्त किसी भी मरीज की मौत ऑक्सीजन की कमी से नहीं हुई। ये दावा uttar pradesh की योगी सरकार ने विधान परिषद में कांग्रेस एमएलसी द्वारा सरकार से पूछे गए एक सवाल के जवाब में किया है। uttar pradesh में तीन दिन का शीतकालीन सत्र चल रहा है। ये uttar pradesh की सत्रहवीं विधानसभा का आखिरी सत्र बताया जा रहा है। कांग्रेस एमएलसी दीपक सिंह ने विधान परिषद में कोरोना की दूसरी लहर में ऑक्सीजन की कमी से मौत के बारे में जानकारी मांगी थी। इसके लिखित जवाब में राज्य स्वास्थ्य मंत्री जयप्रताप सिंह ने बताया कि दूसरी लहर में यूपी में ऑक्सीजन की कमी से किसी भी व्यक्ति की जान नहीं गई है। भारत में कोरोना की दूसरी लहर अप्रैल से जून के बीच आई थी। इस दौरान हजारों लोगों की मौत हुई। देश के तमाम हिस्सों में ऑक्सीजन की कमी की खबरें आई थी। ऑक्सीजन के लिए जगह-जगह लाइनें लग रही थी। कुछ अस्पतालों में ऑक्सीजन की कमी से मौत की खबरें भी सामने आई। ऐसे में uttar pradesh सरकार के इस दावे के बाद विपक्ष हंगामा कर सकता है। पिछले सत्र में केंद्र सरकार ने भी दावा किया था कि देश में ऑक्सीजन की कमी से किसी की जान नहीं गई। हालांकि विपक्ष के हंगामे के बाद सरकार ने जवाब दिया था कि यह दावा राज्यों से मिली जानकारी के आधार पर किया गया है। बाद में सरकार ने संसद में बताया था कि आंध्र प्रदेश में ऑक्सीजन की कमी के कारण कोरोना की दूसरी लहर के कारण कुछ लोगों की जान जरूर गई है। तो यूपी सरकार कह रही है कि दूसरी लहर में कोरोना में जब दूसरी लहर आई थी तो उसकी वजह से लोगों की जान नहीं गई है। ऑक्सीजन की कमी की वजह से लोगों की जान नहीं गई है। कोरोना की दूसरी लहर में ऑक्सीजन की कमी प्रदेश में नहीं थी और इसी वजह से जो जानें गई हैं वो नहीं कहा जा सकता कि ऑक्सीजन की कमी की वजह से गई है। तो प्रदेश सरकार ये दावा कर रही है, लेकिन ये कितना सही है ये देखना होगा। विपक्ष इसको लेकर आज हंगामा कर सकता है। तीन दिन का सत्र जो है वो यूपी विधानसभा में चल रहा है। ऐसे में सरकार जवाब दे रही थी कि कोरोना की दूसरी लहर में ऑक्सीजन की कमी की वजह से एक भी मौत नहीं हुई है। हालांकि कुछ दिनों पहले केंद्र सरकार की तरफ से भी जवाब दिया गया था कि ऑक्सीजन की कमी की वजह से कोई मौतें नहीं हुई। जब विपक्ष ने हंगामा किया तो फिर केंद्र सरकार ने जवाब दिया कि राज्य सरकारों की तरफ से जो जानकारी मिली है उसके आधार पर हम ये कह रहे हैं। तो फिलहाल ये कहा जा रहा है यूपी सरकार की तरफ से कि ऑक्सीजन की कमी की वजह से जान नहीं गई है। हालांकि खबरें ऐसी सामने आई थी उस दौरान कि हजारों लोगों की जान ऑक्सीजन की कमी की वजह से हुई है।